Lens Maker's. इसका नाम ऐसा क्यों है, Lens Maker's formula क्यों है इसका नाम? लेंस से रिलेटेड हम दो फॉर्मूले पढ़ेंगे, एक को हम बोलेंगे lens formula और दूसरा है lens maker's formula. Lens formula आपको ये बताएगा कि ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस, इमेज की डिस्टेंस और लेंस की जो फोकल लेंथ है उनमें क्या रिलेशन है। लेकिन ये जो Lens Maker's formula है ये आपको ये बताएगा कि जिस मीडियम का लेंस बना हुआ है उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, फोकल लेंथ और लेंस की जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होती है दोनों, उनमें क्या रिलेशन होता है। और इस फॉर्मूले को यूज़ करते हैं जो अभी हम डिराइव करेंगे, इसको यूज़ करते हैं लेंस बनाने वाले, इसलिए इसका नाम क्या है, Lens Maker's formula. जो लेंस बनाएगा ना, मैंने बोला कि भाई मेरे को इतनी फोकल लेंथ का लेंस चाहिए और उसका अपर्चर इतना होना चाहिए, तो जो, जो भी कंपनी बनाती है लेंस या जो भी बनाने वाले होते हैं, तो उनको आपने रिक्वायरमेंट बता दी कि इतनी तो साइज होनी चाहिए, मतलब आपने क्या बताया, aperture, size of the lens is aperture, है ना। आपने उस लेंस का डायमीटर बता दिया, लेंस ऐसा गोल होगा ना, सर्कुलर होगा, तो उसका डायमीटर बताया, तो वो तो हुआ अपर्चर। और आपने क्या इन्फॉर्मेशन दी उसको कि इतनी फोकल लेंथ का मुझे लेंस चाहिए, तो वो क्या करेगा, इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करेगा जो अभी हम डिराइव करेंगे, Lens Maker's formula, और उसमें वैल्यू पुट करके सॉल्व करके देखेगा कि मुझे कितनी रेडियस ऑफ कर्वेचर रखनी है और कौन सा मीडियम मैं यूज़ करूँ। उसमें ग्लास भी अलग अलग टाइप के होते हैं ना, तो कौन सा ग्लास हमको यूज़ करना चाहिए ताकि एक्सपेक्टेड फोकल लेंथ का लेंस बन जाए। तो लेंस बनाने वाले इसको यूज़ करते हैं। क्या रिलेशन है देखते हैं, चलो। तो कॉन्वेक्स लेंस का एग्जाम्पल लेके अपन इसको समझेंगे, ध्यान से समझना है, बिल्कुल आसान है। तो <clears throat> ये हो गया कॉन्वेक्स लेंस, ये इसकी प्रिंसिपल एक्सिस है, और ये वाला जो पहला सरफेस है, मैं ऑब्जेक्ट को इधर कंसिडर करूंगा। नॉर्मली हम ऑब्जेक्ट को लेफ्ट हैंड साइड में कंसिडर करते हैं, नॉर्मली कोई रूल नहीं है ऐसा, लेकिन नॉर्मली हम इधर ऑब्जेक्ट को रखते हैं और इधर कहीं इमेज बन रही होती है, उल्टा भी कर सकते हो, ठीक है। तो इधर कहीं पे ऑब्जेक्ट को रखा हुआ है, मान लो ओ पॉइंट पे हमने ऑब्जेक्ट को रखा, ध्यान से समझते जाना इसको। ये लेंस, ये इसका ऑप्टिकल सेंटर है, मैं इसको बोल देता हूँ ओ, और ये हो गया पोल पी वन और ये हो गया पोल पी टू, ठीक है। इनकी भी ज़रूरत पड़ेगी अभी। अच्छा, ये दोनों ही ओ हो गए क्या, इसको सी बोल देते हैं। ऑप्टिकल सेंटर को मैंने सी के सिंबल से रिप्रेजेंट किया है। तो ये है ऑब्जेक्ट जिसको ओ पॉइंट पे हमने रखा हुआ है। अब इसकी इमेज कहाँ बनेगी, तो इमेज बनाने के लिए कम से कम कितनी लाइट रेज की रिक्वायरमेंट होगी, दो, दो लाइट रेज। एक तो मैं आसान डायग्राम बनाने के लिए क्या करूँगा, एक सीधी ऑप्टिकल सेंटर पे इंसिडेंट कर दूंगा एक लाइट रे को, और मुझे पता है रूल कि अगर कोई भी लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से पास होती है तो विदाउट डेविएशन स्ट्रेट पास होती है, तो ये तो सीधी चली जाएगी लाइट रे, कोई दिक्कत इसमें। अब एक और लाइट रे लेनी है, उसको यहाँ पे कहीं पे इंसिडेंट करते हैं, ये कोई पॉइंट है, यहाँ पे हमने दूसरी लाइट रे को इंसिडेंट किया। अब ये जो लाइट रे है ये किधर बैंड होगी, तो ये रेयरर मीडियम है। अच्छा, रेयरर मीडियम को हम म्यू वन से शो करते हैं। ये ग्लास का बना हुआ प्रिज्म है तो ये डेंसर मीडियम होगा, ये म्यू टू हो गया, और अगेन वापस क्या आ गया यहाँ पे, रेयरर मीडियम आ गया बाहर वापस, है ना। तो इधर रेयरर मीडियम है, ये डेंसर मीडियम है, फिर वापस से रेयरर मीडियम है। तो अभी लाइट रे किधर से किधर जा रही है, रेयरर से डेंसर मीडियम में एंटर कर रही है। तो किधर बैंड होगी, टुवर्ड्स द नॉर्मल। तो यहाँ पे नॉर्मल ड्रॉ करके देखना पड़ेगा। तो ये जो पहली सरफेस है इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर इधर कहीं पे होगा, मान लो ये है centre of curvature C one. और अगर मुझे सेंटर ऑफ कर्वेचर पता है किसी भी कर्व्ड सरफेस का, तो नॉर्मल ड्रॉ करने के लिए क्या करना है, सेंटर ऑफ कर्वेचर से उस पॉइंट पे एक लाइन ड्रॉ कर दो। सेंटर ऑफ कर्वेचर से इस पॉइंट पे क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ करेंगे, तो ये क्या होगी, नॉर्मल। समझ में आ रहा है क्या? तो ये जो लाइट रे है ये सीधी जाने की बजाय किधर बैंड होगी, टुवर्ड्स द नॉर्मल, नीचे बैंड होनी चाहिए। तो ये इस तरीके से नीचे बैंड होगी और यहाँ पे जाके पहले वाली लाइट रे को सपोज यहाँ पे आई पॉइंट के ऊपर इंटरसेक्ट करेगी, ठीक है। इसको मैं I dash बोल देता हूँ, या हाँ I dash बोल देता हूँ, क्योंकि ये फाइनल इमेज नहीं है अभी, क्योंकि मैंने अभी सेकंड सरफेस का जो रोल है ना उसको कंसिडर ही नहीं किया। अगर ये सेकंड सरफेस नहीं होती तो ये कहाँ पे इंटरसेक्ट करती, I dash के ऊपर। समझ में आया ना, क्योंकि अभी यहाँ पे वापस से रिफ्लेक्शन होगा, अभी तो हम उसको सेकंड स्टेप में कंसिडर करेंगे। अभी मैं वन बाय वन एक एक सरफेस का जो एक तरह से इमेज बनाने में कंट्रीब्यूशन है उसको देख रहा हूँ। तो पहली सरफेस ने क्या किया, अगर सेकंड सरफेस नहीं होती तो पहली सरफेस के थ्रू इमेज बनती I dash के ऊपर, है ना। Notes में इसको I one लिखा है, शायद I one ले लेता हूँ, कंफ्यूजन नहीं हो इसलिए। तो I one पे इमेज बनेगी। अच्छा, ये जो I one पे जो इमेज बनी ये फाइनल इमेज नहीं है, ये एक इंटरमीडिएट इमेज है। मतलब इस इमेज की वापस से इमेज बनेगी कौन सी सरफेस के through, second spherical refracting surface के थ्रू, और वो फाइनल इमेज मानी जाएगी जो इस लेंस ने बनाई होगी, ठीक है। तो मैं ऑब्जेक्ट की इस पोल P1 से जो डिस्टेंस है इसको बोल देता हूँ u, और जहाँ पे इमेज बनी है उस डिस्टेंस को हम बोल देते हैं V1। V1 इसलिए बोला क्योंकि ये फाइनल इमेज नहीं है, फाइनल इमेज को हम v distance पे बोलेंगे। तो u distance पे ऑब्जेक्ट को रखा तो पहली स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस ने कहाँ पे इमेज बनाई, I1 point के ऊपर, और इसकी डिस्टेंस कितनी है, V1, ठीक है। तो इसके लिए मैं कौन सा फॉर्मूला यूज़ करूं अगर मुझे म्यू को, वी यू को और वी को इनको रिलेट करना हो? तो हमने पढ़ा था कि जब ऑब्जेक्ट को रेयरर मीडियम में रखा जाता है और स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस से इमेज बन रही होती है तो फॉर्मूला लगता है minus mu one upon U plus mu two upon V equal to mu two minus mu one upon R. याद है क्या, कल हमने डिराइव किया था।
ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस u है तो u की जगह u रहेगा, है ना। ये म्यू वन मीडियम है, ये म्यू टू मीडियम है, तो म्यू वन म्यू टू भी सेम रहेंगे। इमेज कितना डिस्टेंस पे बन रही है, वी वन, तो वी की जगह क्या लिख दो, वी वन. और रेडियस ऑफ कर्वेचर कितनी है पहली सरफेस की, आर वन, तो इसको आर की जगह आर वन लिखना है। ये पहली इक्वेशन आ गई अपने पास, ठीक है। अब मैं सेकंड सरफेस को कंसिडर कर रहा हूँ, ठीक है, ध्यान से देख के बताना कि ये जो सेकंड सरफेस है, ये वाली जो सेकंड सरफेस है, इसके ऊपर कौन-कौन सी दो लाइट रेज इंसिडेंट हो रही है। एक तो ये जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से होके आ रही है, पहली लाइट रे तो ये है, ठीक है, और दूसरी लाइट रे ये है, देखो ये वाली ऐसे जो इसके ऊपर इंसिडेंट होगी, समझ में आया। अब इससे इमेज का बनेगी वो अपन को स्टडी करनी है। अच्छा, ये जो सेकंड स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस है, इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर कहाँ होगा, तो पीछे कहीं पे होगा, इधर इधर होगा ना कहीं पे। ये इसका मान लो सेंटर ऑफ कर्वेचर है सी टू, जैसे ये सी वन था ना इधर, इधर क्या होगा, इस दूसरी स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस का सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा। और अब आपको ये देखना है कि ये वाली जो लाइट रे है ये कहाँ से आ रही है। तो सेकंड जो सरफेस है उसके लिए अगर आप देखोगे तो ये वाली जो लाइट रे है, ये वाली जो यहाँ पे इंसिडेंट हो रही है, इसको पीछे बढ़ाओगे तो कहाँ से आती हुई लगेगी, सी टू से। अगर आप सी टू से कोई भी लाइट, कोई भी लाइन ड्रॉ करोगे सरफेस के ऊपर तो वो हमेशा क्या होगी, परपेंडिकुलर। यानी कि ये जो लाइट रे यहाँ पे इंसिडेंट हो रही है पोल पी टू के ऊपर, ये क्या है, 90 डिग्री एंगल के ऊपर आ रही है। कैसे पता चला, क्योंकि ये वाला जो सेकंड सरफेस है इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर है यहाँ पे प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर, और इस लाइट रे को अगर मैं पीछे बढ़ा के देखता हूँ तो ये मुझे इसी पॉइंट से आती हुई अपीयर हो रही है। इसका मतलब ये यहाँ पे इस पॉइंट के ऊपर परपेंडिकुलर इंसिडेंट होगी, क्योंकि ये क्या हो गई, ये वाली लाइन क्या हो गई, इस सेकंड सरफेस की रेडियस होगी ना, तो ये परपेंडिकुलर इंसिडेंट हो रही है, तो ये विदाउट डेविएशन स्ट्रेट पास होगी। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, ये जैसे पहले जा रही थी वैसे ही जाएगी, ठीक है, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा। लेकिन ये वाली जो लाइट रे इसको देखो, ये अभी डेंसर मीडियम में चल रही है और यहाँ पे जाते ही क्या होगा, अब ये रेयरर मीडियम में एंटर करेगी, तो डेंसर से रेयरर की तरफ अगर जाएगी तो away from the normal bend होना है इसको। तो इस पॉइंट के ऊपर एक नॉर्मल ड्रॉ करके देखो, ये है centre of curvature C two second surface का, तो इस सी टू को इस पॉइंट से ज्वाइन कर दो तो क्या आएगा, नॉर्मल। ये मैंने ज्वाइन किया इसको ऐसे। तो अब बताओ कि ये जो लाइट रे है इसको देखना है, ये जो लाइट रे है ये सीधी जाने की बजाय अब यहाँ पे थोड़ी पहुंचेगी ये, अब ये ना यहाँ पे नहीं पहुंचेगी। अब क्या होगा, ये डेंसर से रेयरर की तरफ जा रही है, मतलब इस नॉर्मल से अवे, यानी इस नॉर्मल से दूर हटेगी। ये वाली जो लाइट रे है ये इस नॉर्मल से, ये देखो मैंने नॉर्मल ड्रॉ किया ना यहाँ पे, इससे क्या होनी चाहिए, दूर हटनी चाहिए, दूर मतलब नीचे की तरफ। तो ये वाली जो लाइट रे है सीधी जाने की बजाय, क्योंकि यहाँ पे मीडियम चेंज हो गया इसलिए अवे फ्रॉम द नॉर्मल यानी नीचे की तरफ बैंड होगी। और अब ये देखो पहले वाली जो लाइट रे है, ये वाली जो लाइट रे थी, ये नीचे की तरफ बैंड कर रहा हूँ मैं इसको, सीधे जाने की बजाय नीचे की तरफ बैंड हुई और ये यहाँ पे जाके कहीं पे इस पहले वाली लाइट रे को इंटरसेक्ट करेगी, तो यहाँ पे बनेगी फाइनल इमेज।
और कितना डिस्टेंस पे, तो पोल P2 से मान लेते हैं कि ये v distance पे इमेज बनी। ये चीज़ समझ में आई क्या सबको? सेकंड सरफेस ने क्या किया, जो लाइट रेस, अगर सेकंड सरफेस नहीं होती तो यहाँ पे इमेज बनती I one पे, लेकिन इसने सेकंड सरफेस ने इसको और बैंड कर दिया नीचे की तरफ अवे फ्रॉम द नॉर्मल, तो ये यहाँ पे इमेज बनेगी। मतलब इस लेंस से फाइनल इमेज यहाँ पे बनी है दोनों सरफेस से मिला के, ठीक है। अब अगर मैं सेकंड सरफेस को ध्यान से देखता हूँ तो इसके लिए ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हुआ है, तो सेकंड सरफेस के ऊपर लाइट रेज कहाँ से आ रही है, डेंसर मीडियम से जा रही है, इधर से इधर, इधर से इधर। ऑब्जेक्ट कहाँ पे रखा हुआ है हमने, देखो यहाँ पे ऑब्जेक्ट किधर रखा है, रेयरर मीडियम में। भाई यहाँ पे ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, रेयरर मीडियम के अंदर। तो ये जो रेयरर मीडियम में ऑब्जेक्ट है, यहाँ से लाइट रेज चली और इस सरफेस के ऊपर इंसिडेंट हुई और डेंसर मीडियम में एंटर कर रही है। लेकिन अगर मैं सेकंड सरफेस के लिए देखूं, सेकंड सरफेस के लिए, तो ये दोनों लाइट रेज कौन से मीडियम से आ रही है, डेंसर से। तो ऑब्जेक्ट को कौन से मीडियम में कंसिडर करोगे, डेंसर में कंसिडर करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे रेयरर से आ रही थी तो हमने इसको रेयरर मीडियम में माना था ऑब्जेक्ट को, यहाँ पे डेंसर से आ रही है, ग्लास से आ रही है और अब एयर की तरफ जाएंगी, तो इसका मतलब ऑब्जेक्ट कहाँ पे मानेंगे, डेंसर मीडियम में मानेंगे। तो अब जो फॉर्मूला लगेगा ना इस टाइप का, वो कौन सा लगेगा, when the object is in the denser medium, पहली बात। और दूसरी बात, ऑब्जेक्ट कौन है, इस दूसरी सरफेस के लिए ऑब्जेक्ट कौन है, तो दूसरी सरफेस ने इमेज कहाँ बनाई, आई पॉइंट के ऊपर। किसकी इमेज बनाई है इसने, I one की। क्यों? क्योंकि अगर सेकंड सरफेस नहीं होती तो इमेज कहाँ बनती, I one पे बनती। अब सेकंड सरफेस है इसलिए उसने उस इमेज को उठा के कहाँ शिफ्ट कर दिया, आई के ऊपर शिफ्ट कर दिया। इसका मतलब सेकंड सरफेस के लिए ऑब्जेक्ट कौन, I one, क्योंकि I one की इमेज बन रही है आई के ऊपर। तो सेकंड सरफेस के लिए ऑब्जेक्ट किसको मानोगे, सेकंड सरफेस के लिए ऑब्जेक्ट किसको मानोगे, I one को, और इमेज किसको मानोगे, आई को। बात समझ में आ गई ना सबको? ऑब्जेक्ट कहाँ पे रखा है, डेंसर मीडियम में। उसके लिए लॉजिक क्या लगाया कि ये दोनों लाइट रेज डेंसर मीडियम से आ रही हैं, ठीक है। और फिर सेकंड सरफेस के लिए ऑब्जेक्ट कौन है, तो I one, क्योंकि अगर ये सेकंड सरफेस नहीं होती तो I one पे इमेज बन रही थी आराम से। सेकंड सरफेस ने उस इमेज को उठा के यहाँ पे शिफ्ट कर दिया, इसका मतलब सेकंड सरफेस के लिए ये ऑब्जेक्ट है और ये इसकी इमेज है, ठीक है ना। इस तरीके से इसको सोचना है। अब इसमें ये कंफ्यूजन होता है कि सर आप तो बोल रहे थे कि ऑब्जेक्ट डेंसर मीडियम है, ये अगर इसको ऑब्जेक्ट मानोगे तो ये तो रेयरर मीडियम में है, तो ऐसा नहीं है। लॉजिक ये लगाना है कि लाइट रेज किधर से आ रही है, एक्चुअल में डेंसर से आ रही है और इस सरफेस के ऊपर इंसिडेंट हुई, तो ऑब्जेक्ट को आपको डेंसर मीडियम में कंसिडर करना है। जो फॉर्मूला लगेगा वो डेंसर मीडियम वाला लगेगा। और यहाँ पे जो I one है ये रियल ऑब्जेक्ट नहीं है, इसके लिए ये एक वर्चुअल ऑब्जेक्ट है। काल्पनिक तौर पे यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट रखा है इस सरफेस के लिए और उसने इसकी इमेज कहाँ पे बना दी, आई पे बना दी, ठीक है। ये चीज़ ध्यान में रखनी है। तो बताओ सेकंड सरफेस के लिए अगर मैं इक्वेशन लिखूं तो मुझे क्या लिखना है, पहले मैं इक्वेशन लिख देता हूँ। इक्वेशन थी म्यू वन की जगह म्यू टू आएगा, म्यू टू की जगह म्यू वन। क्या लिखूंगा, mu two upon U minus में plus mu one upon V equal to mu one minus mu two upon R. अब देखो सेकंड सरफेस के लिए लिख रहा हूं तो आर की जगह are to कर देना है। सेकंड सरफेस के लिए ऑब्जेक्ट कौन है, I one, जिसकी डिस्टेंस कितनी है we one, तो यू की जगह कौन आएगा, we one आएगा, क्योंकि ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस को यू बोलते हैं। सेकंड सरफेस के लिए ऑब्जेक्ट है I one, तो डिस्टेंस होगी we one, और इमेज है we distance पे, तो वी की जगह वी रखना है। दोनों इक्वेशन समझ में आई क्या? समझने वाला काम इतना ही था। आप छोटी सी कैलकुलेशन करेंगे दो मिनट में बस। अब आपको एक फाइनल इक्वेशन चाहिए जो कि you, we, mu one और म्यू टू के अंदर हो, है ना, R, R one R two भी हो उसमें। तो आपको क्या करना है कि you we भी नहीं रखना है आपको, तो फोकल लेंथ के टर्म्स में लाना है इसको, तो उसको हम ले आएंगे भी। तो आपको ये जो we one वाली टर्म है ना दोनों इक्वेशन में, इसको हटाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि बीच में कहाँ पे इमेज बनी थी उससे हमको कोई इंटरेस्ट नहीं है, उसमें हमको कोई मतलब नहीं है कि लेंस से पहली सरफेस से यहाँ पे इमेज बनी, फिर उसने यहाँ पे उसकी फाइनल इमेज बनाई। हमको किससे मतलब होता है कि ऑब्जेक्ट कितना डिस्टेंस पे रखा और उसकी इमेज लेंस कितना डिस्टेंस पे बना रहा है, मतलब यू और वी से मतलब है। ये we one जो था ना बीच में, इससे अपन को मतलब नहीं है, ये तो समझने के लिए लिया है अपन ने। तो we one वाले टर्म को कैसे हटाओगे? यहाँ पे देखो इस पहली इक्वेशन में क्या है, mu two upon V one, और सेकेंड इक्वेशन में क्या है, minus mu two upon V one. अगर मैं दोनों इक्वेशंस को ऐड कर दूं तो ये we one वाली टर्म कैंसिल है ना। तो आप दोनों इक्वेशंस को ऐड करो बाय इक्वेशन वन प्लस टू, दोनों इक्वेशंस को ऐड करके लिखो। वहां पे आएगा minus mu one upon U, इधर क्या आएगा plus mu one upon V. ये दोनों टर्म्स तो कैंसिल है ना, minus mu one upon U plus mu one upon V equal to क्या लिखूं, देखो यहाँ पे mu two minus mu one है, यहाँ पे mu one minus mu two है, तो मैं इन दोनों में से mu two minus mu one इनको ऐड करना है, mu two minus mu one common ले रहा हूँ। क्या कॉमन लिया, mu two minus mu one, तो यहाँ पे तो क्या बचेगा वन अपॉन आर वन. लेकिन क्योंकि यहाँ पे mu one minus mu two था तो मैंने मान लो माइनस कॉमन ले लिया बाहर, तो माइनस बाहर निकालोगे तभी तो आएगा mu two minus mu one bracket के अंदर, तो इसको लिखना होगा minus one upon R two. ये वाली स्टेप समझ में आई क्या? यहाँ पे क्या है, इन दोनों इक्वेशंस को ऐड किया, ये है mu two minus mu one upon R, ये है mu one minus mu two upon R. अगर मैं इसमें से माइनस बाहर निकाल लूँ तो ब्रैकेट में मुझे लिखना होगा mu two minus mu one, minus बाहर लिख दिया, ये माइनस बाहर लिखेंगे तो mu two minus mu one upon R two, ऐसा लिख सकते हो क्या इसको?
एक ही तो बात है ये। तो जब मैं इन दोनों को ऐड करूंगा तो mu two minus mu one इसमें भी रहेगा, इसमें भी रहेगा, तो मैं कॉमन ले सकता हूँ ना इसको, इसलिए मैंने ऐसा किया। इसमें तो वन अपॉन आर वन बचेगा और इसमें minus one upon R two, तो वो लिखा है मैंने वहाँ पे, ठीक है। चलो तो अब थोड़ा सा इसको सॉल्व करेंगे। ये अपने पास जो आया है ये फाइनल फॉर्मूला सा ही है वैसे तो, लेकिन इसमें देखो ये म्यू वन अपन हटा सकते हैं, काफ़ी जगह आ रहा है, तो म्यू वन से डिवाइड कर दो दोनों साइड में। इसको अपन लिखेंगे minus one upon U plus one upon V equal to, इन दोनों को डिवाइड करो, देखो म्यू वन से दोनों साइड में डिवाइड करना है, तो ये भी डिवाइड होगा म्यू वन से, तो ये बनेगा mu two upon mu one minus one into one upon R one minus one upon R two, ठीक है। अच्छा mu two upon mu one ये कुछ होता है क्या? क्या होगा ये mu two upon mu one, ये होगा म्यू टू वन। ये है डेंसर मीडियम का refractive index with respect to rarer medium. Denser medium कौन है? म्यू टू। रेयरर मीडियम कौन है? म्यू वन। अब यहाँ पे एक चीज़ बताओ कि अगर मैं इस लेंस के सामने उधर इनफाइनाइट डिस्टेंस पे ऑब्जेक्ट को रखता तो उससे जो लाइट रेज इसके ऊपर इंसिडेंट होती, क्या वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होती? इसको समझ लो एक बार, क्योंकि इसकी अपन को ज़रूरत पड़ेगी। ये लेंस है अपना, ठीक है, इसको समझना ध्यान से कि मैं क्या बोल रहा हूँ। ऑब्जेक्ट मान लो यहाँ पे रखा है तो इससे लाइट रेज ऐसे इंसिडेंट हो रही है इसके ऊपर, सही बात है, ठीक है। मैंने ऑब्जेक्ट को थोड़ा पीछे खिसकाया, अब लाइट रेज कैसे इंसिडेंट होगी? इस तरीके से इंसिडेंट होगी। इन लाइट रेज के बीच का जो एंगल है जो पहले था, अब बड़ा या कम हुआ? कम हो रहा है क्या? पक्का? अगर मैं इसको थोड़ा और पीछे लेके जाऊं तो ये एंगल और छोटा होगा, और अगर मैं इसको पीछे ले जाते ले जाते इनफाइनाइट पे ले जाऊं तो एंगल कितना होगा? जीरो। दो लाइन के बीच में एंगल जीरो कब होता है? जब दोनों पैरेलल होती है। इसका मतलब अगर ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे हुआ तो जो भी लाइट रेज आएंगी वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आएंगी। तो जब आप ये मानते हो ना ऑब्जेक्ट, अ, इनफाइनाइट पे है, या, या आप बोलते हो कि लाइट रेज प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट हो रही है, तो उसमें उस कंडीशन में ऑब्जेक्ट एक्चुअल में कहाँ पे होता है? इनफाइनाइट पे होता है, बहुत दूर होता है उससे। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि अगर मैं ऑब्जेक्ट को इधर इनफाइनाइट डिस्टेंस पे रख देता, मतलब यू क्या होता? इनफाइनाइट डिस्टेंस पे होता। यू मतलब डिस्टेंस ऑफ द ऑब्जेक्ट। अगर ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे होता तो यू क्या होता है? इनफाइनाइट। और इमेज कहाँ बनती है उस केस में याद करो, इनफाइनाइट से लाइट रेज आती है प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, तो वो कहाँ पे? फोकस पे कन्वर्ज होती है। मतलब इमेज कहाँ बन जाती है? फोकस के ऊपर। मतलब इमेज बनेगी, यानी वी यानी इमेज की जो डिस्टेंस होगी वो फोकल लेंथ के बराबर होगी। सही बात लिखी क्या मैंने? ऑब्जेक्ट अगर इनफाइनाइट पे होगा तो इमेज कहाँ बनेगी? फोकस पे बनेगी, ठीक है। तो यू अगर इनफाइनाइट होगा तो वी होगा एफ, ठीक है। यहाँ पे वैल्यू पुट करो, ये Minus one upon infinite plus one upon F equal to mu two. अच्छा mu two upon mu one को मैं म्यू टू वन लिख दूँ क्या शॉर्ट में, minus one into one upon R one minus one upon R two. थोड़ा सॉल्व करके लिखोगे तो ये वन अपॉन इनफाइनाइट क्या होगा, जीरो, तो one upon F equals to क्या बना, mu two one minus one into one upon R one minus one upon R two. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, काफ़ी न्यूमेरिकल्स में भी काम आएगा। इसको हम बोलते हैं Lens Maker's formula, है ना। समझ में आई? बहुत छोटा डेरिवेशन है वैसे, लेकिन समझने वाला है ये कि। और अब अगर आपको ये समझ में आ गया तो अब तो आप दो मिनट में कर लोगे इसको, कि पहले आपको क्या करना है, पहले वाली इक्वेशन लगानी है when the object is in the rarer medium, और फिर क्या करना है, सेकंड इक्वेशन लगानी है when the object is in the denser medium. Second equation में आपको we one को ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस कंसिडर करना है, और पहले इक्वेशन में आपको we one को इमेज की डिस्टेंस कंसिडर करना है। आर वन आर टू आप लिख ही दोगे पहले और दूसरी सरफेस के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से अपन इस डेरिवेशन को कंप्लीट करेंगे। याद रखना है, अगर मैं कॉन्केव लेंस के लिए सेम डेरिवेशन करता तो आंसर यही आता। अगर कॉन्केव लेंस के लिए अगर मैं सेम चीज़ लेके सेम डायग्राम लेके और उसको एक्सप्लेन करता ना, तो फॉर्मूला यही निकल के आता। जैसे मिरर फॉर्मूला सेम होता ना, चाहे कॉन्केव मिरर हो या कॉन्वेक्स मिरर हो, उसी तरीके से चाहे कॉन्वेक्स लेंस हो या कॉन्केव लेंस हो, कोई भी टाइप का लेंस हो, उसके लिए Lens Maker's formula हमेशा सेम होगा। और लेंस भी कितने भी टाइप के हो, चाहे सबके लिए फॉर्मूला सेम होता है, चाहे वो प्लेनो कॉन्वेक्स हो, प्लेनो कॉन्केव हो, कॉन्केव हो, कॉन्वेक्स हो, कुछ भी टाइप का लेंस हो, सबके लिए फॉर्मूला कॉमन है। Lens Maker's formula एक ही फॉर्मूला है। ये चेंज क्या होगा फिर, अगर कॉन्वेक्स लेंस है तो क्या चेंज करना है इसमें, कुछ तो चेंज होगा। तो कॉन्वेक्स लेंस है तो फोकल लेंथ हमेशा क्या होगी, पॉजिटिव। अच्छा, कब वैल्यू कैसे क्या पुट करनी होती है, तो एक चीज़ याद रखो, जब हम किसी भी न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हैं तो जो चीज़ें हमें गिवन होती हैं उसकी वैल्यू हमेशा सिंबल के साथ में पुट करनी है इक्वेशन में। जैसे मुझे फोकल लेंथ गिवन है तो मैं कॉन्वेक्स लेंस के लिए फोकल लेंथ को पॉजिटिव सिंबल के साथ में लिखूंगा, लेकिन अगर कॉन्केव लेंस होता तो नेगेटिव सिंबल का सिंबल लगा के लिखूंगा, ठीक है। और जो चीज़ें मुझे कैलकुलेट करनी होती हैं उसका मैं सिंबल नहीं लगाऊंगा। जैसे मुझे पूछ लिया कि आर वन की वैल्यू बताओ, radius of curvature R one की वैल्यू क्या होगी अगर are to इतना हो, तो अगर कॉन्वेक्स लेंस है तो मुझे बताया कि are to क्या होगा कॉन्वेक्स लेंस के लिए, नेगेटिव, तो मैं इसकी वैल्यू नेगेटिव सिंबल के साथ में पुट करूंगा। और आर वन का मैं कोई सिंबल नहीं लगाऊंगा, चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव, कुछ भी हो, ये अपने आप सिंबल निकल के आएगा जब सॉल्व करोगे, ये अपने आप पॉजिटिव या नेगेटिव आ जाएगा जैसा भी लेंस होगा उसके अकॉर्डिंग। लेकिन जिस चीज़ की वैल्यू पूछी जा रही है उसका सिंबल कभी नहीं लगाना है, चाहे आपको पहले से बताओ, खुद पे कंट्रोल रखना है।
अरे मैंने बोला कि ये कॉन्केव लेंस है, तो उसके लिए आपको पहले से पता हो, मैं बोलूँ कि कॉन्केव लेंस है, फोकल लेंथ बताओ, तो फोकल लेंथ के लिए क्या करना है, कॉन्केव लेंस के लिए पता है कि नेगेटिव आएगी तो लगाना नहीं है नेगेटिव सिंबल, कि इक्वेशन लगा रहे हो उसमें माइनस लगा दिया इधर तो और वो सॉल्व कर रहे हो सारी वैल्यू पुट करके, ये पॉजिटिव आ जाएगा फिर, और पॉजिटिव तो कॉन्वेक्स लेंस के लिए होता है तो गलत आएगा आंसर। जिस चीज़ की वैल्यू पूछी जाए, इसमें साइन कन्वेंशन इसीलिए यूज़ किया जाता है कि जिस चीज़ की वैल्यू पूछी जाए उसको छोड़ के बाकी सबके सिंबल लगाने हैं, और जिसको कैलकुलेट करना चाहोगे उसका सिंबल अपने आप निकल के आएगा कि वो पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। फिर उसके अकॉर्डिंग हम कमेंट करेंगे कि अगर ये पॉजिटिव है तो इसका मतलब ये कॉन्वेक्स लेंस है, अगर ये नेगेटिव आ गया तो इसका मतलब ये कौन सा लेंस होगा, कॉन्केव लेंस होगा। वो हमें बाद में पता चलेगा, ठीक है ना।